हेलो गाइस, मैं हूं आदर्श शुक्ला, आप सभी का EXAM STUDY के यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। आज है डेट 21 फरवरी और सीरीज नंबर है 22। आज सभी को मेरी तरफ से महाशिवरात्रि की हार्दिक शुभकामनाएं। चलिए इसी सीरीज़ को कंटिन्यू करते हैं। क्वेश्चन नंबर 1, विश्व सामाजिक न्याय दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो विश्व सामाजिक न्याय दिवस 20 फरवरी को आयोजित किया जाता है। चलिए इससे रिलेटेड फैक्ट हम लोग चेक करते हैं। वर्ष 2020 की जो थीम रखी गई है विश्व सामाजिक दिवस की, closing the inequality gap to achieve the social justice, ये उनका लोगो है। 20 फरवरी world day of social justice, English में इसका नाम world day of social justice. तो सामाजिक न्याय देशों के मध्य समृद्ध और शांतिपूर्ण सह अस्तित्व के लिए एक अंतर्निहित सिद्धांत है। हम सामाजिक न्याय के लिए सिद्धांतों को बनाए रखते हैं जब हम लैंगिक समानता या देश के नागरिकों और प्रवासियों के अधिकारों को सुनिश्चित करते हैं। तो हम सामाजिक न्याय सामाजिक न्याय को तभी आगे ले जा सकते हैं जब हम लिंग, आयु, नस्ल, जातीयता, धर्म, संस्कृति और विकलांगता के कारण होने वाली बाधाओं को दूर करते हैं। तो इन सब से रिलेटेड जितने भी सामाजिक न्याय होते हैं उनसे रिलेटेड बाधाओं को दूर करने के लिए विश्व सामाजिक न्याय का आयोजन किया जाता है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर 2, केंद्रीय मंत्रिमंडल में भारत के कौन से विधि आयोग के गठन की मंजूरी दी गई है? तो केंद्रीय मंत्रिमंडल ने 22वें विधि आयोग के गठन की मंजूरी दी है। चलिए इससे रिलेटेड फैक्ट चेक करते हैं कि लास्ट विधि आयोग कौन सा था और उसके अध्यक्ष कौन थे। 21वें विधि आयोग की अध्यक्षता सेवानिवृत्त न्यायमूर्ति बी एस चौहान कर रहे थे। साथ ही आयोग न्याय प्रक्रियाओं में देरी और मामलों में तेजी से निपटान के लिए न्यायिक प्रक्रिया में सुधार के लिए अध्ययन और अनुसंधान भी करेगा। भारतीय विधि आयोग समय समय पर सरकार द्वारा गठित किया जाने वाला गैर संवैधानिक निकाय है। ये आप लोग याद रखें कि ये कैसा निकाय है, गैर संवैधानिक, मतलब गवर्नमेंट सेक्टर नहीं है। पिछले विधि आयोग का कार्यकाल 31 अगस्त 2019 को समाप्त हो गया था। पैनल में पूरी अवधि के लिए एक अध्यक्ष, 4 सदस्य, एक सचिव सहित और कानून मंत्रालय में कानून और विधायी सचिव पदेन सदस्य होता है। पदेन सदस्य का मतलब किसी एक पद को धारण करते करते करने के साथ उसको एक दूसरी पोजीशन भी मिल जाती है। विधि आयोग का गठन मूल रूप से पहली बार 1955 में किया गया था और जिसके बाद से हर 3 साल में इसका गठन किया जाता है। इस टाइम पे केंद्रीय कानून और न्याय मंत्री कौन है? रविशंकर प्रसाद जी। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। Question number 3, Kashi Mahakal express कौन सी प्राइवेट ट्रेन है? तो ये रही काशी महाकाल एक्सप्रेस।
काशी महा महाकाल एक्सप्रेस तीसरी प्राइवेट ट्रेन है। तो चलिए इससे रिलेटेड फैक्ट हम लोग देखते हैं। ये रेल सेवा तीन ज्योतिर्लिंगों, इंदौर के समीप ओंकारेश्वर और उज्जैन के महाकालेश्वर, वाराणसी के काशी विश्वनाथ को जोड़ेगी। तीन ज्योतिर्लिंगों के, इंदौर के ओंकारेश्वर, उज्जैन के महाकालेश्वर, वाराणसी के काशी विश्वनाथ को जोड़ेगी। यह आईआरसीटीसी की रात्रि में चलने वाली पहली रेलगाड़ी होगी। यह ट्रेन लखनऊ से वाराणसी और इंदौर के बीच 1131 किलोमीटर और प्रयागराज से होकर वाराणसी और इंदौर के बीच 1102 किलोमीटर की दूरी लगभग 19 घंटे में तय करेगी। मधुर भक्ति संगीत, प्रत्येक कोच में दो सुरक्षा गार्ड, दो शाखा, केवल शाकाहारी भोजन इस रेलगाड़ी में इसकी विशेषता है। यह रेलगाड़ी सप्ताह में तीन बार वाराणसी और इंदौर के बीच चलेगी। तो आईआरसीटीसी के मुख्य क्षेत्रीय प्रबंधक अश्विनी श्रीवास्तव जी हैं। इसका हेडक्वार्टर है नई दिल्ली में। और करंट रेल मंत्री कौन है? पीयूष गोयल जी। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को, क्वेश्चन नंबर फोर। हिंदी साल 2019 में बोली जाने वाली दुनिया की कौन सी बोली जाने वाली भाषा बन गई है? तो हिंदी साल 2019 में तीसरी सबसे ज़्यादा बोली जाने वाली भाषा बन गई है। तो चलिए देखते हैं पहले और दूसरे पे कौन है। हिंदी साल 2019 में 615 मिलियन, एक मिलियन में होते हैं 10 लाख, तो आप लोग कैलकुलेट कर लीजिए, तो छः पंद्रह और सिक्स ज़ीरो, तो इतने लोग इस बार हिंदी बोलने लगे, इस बार उन्होंने हिंदी बोली। से अधिक लोगों द्वारा हिंदी बोले जाने वाली दुनिया की तीसरी सबसे ज़्यादा बोली जाने वाली भाषा बन गई है। वहीं वर्ल्ड लैंग्वेज डेटाबेस एथनोलॉग, तो जो इसका रिसर्च की जाती है वो कौन करता है? लैंग्वेज डेटाबेस एथनोलॉग के बाईसवें संस्करण में बताया गया है कि 1132 मिलियन से अधिक लोगों द्वारा बोली जाने वाली अंग्रेजी इस सूची में सबसे ऊपर है। तो फर्स्ट प्लेस किसे मिला है? अंग्रेजी को। और सेकंड प्लेस पे चाइना है। चाइना की भाषा मैंडरिन 1117 मिलियन बोले जाने वाले दूसरे स्थान पे है। एथनोलॉग उन्नीस सौ इक्यावन में हुई स्थापना के बाद से दुनिया में सबसे ज़्यादा बोलने जाने वाली भाषाओं का वार्षिक डेटाबेस जारी करता है। इंडिया डेटाबेस में दुनिया में बोले जाने वाली करीब 7111 भाषाओं को शामिल किया गया है। इसके अलावा एथनोलॉग उस प्राचीन भाषाओं का डेटा भी तैयार करता है जो वर्तमान में नहीं बोली जाती। इस संस्करण में ऐसी करीब 348 भाषाओं को सूचीबद्ध किया गया है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को, क्वेश्चन नंबर फाइव। अफगानिस्तान में हुए चुनाव में निर्वाचित राष्ट्रपति कौन है? तो इस बार अशरफ घानी को अफगानिस्तान के राष्ट्रपति चुना गया है। इससे पहले भी यही राष्ट्रपति थे, तो पुनः निर्वाचित हुए हैं ये। चलिए देखते हैं इससे रिलेटेड फैक्ट को। अफगानिस्तान की राजधानी कौन है? काबुल, और वहाँ की मुद्रा अफगानी। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स को। केंद्र सरकार ने रक्षा अध्ययन और विश्लेषण संस्थान the Institute for Defence Studies and Analysis का नाम बदलकर किससे प्रेरित रखने का निर्णय किया है? तो हाल ही में केंद्र सरकार ने मनोहर पर्रिकर से प्रेरित होकर, इनका निधन हो गया, स्वर्गवास हो गया, तो इनके उपलब्ध, इनके भेंट स्वरूप मनोहर पर्रिकर को रक्षा अध्ययन और विश्लेषण विश्लेषण संस्थान का इनका नाम रखा गया। चलिए देखते हैं क्या नाम रखा गया। केंद्र सरकार ने रक्षा अध्ययन और विश्लेषण संस्थान का नाम बदलकर मनोहर पर्रिकर रक्षा अध्ययन और विश्लेषण संस्थान रखने का निर्णय किया है। यह निर्णय देश के पूर्व रक्षा मंत्री और पद्म भूषण अवार्ड से सम्मानित स्वर्गीय मनोहर पर्रिकर को सम्मानित किया गया है। तो इन्होंने कौन कौन सी पोस्ट पर ये पदासीन रहे? रक्षा मंत्री और गोवा के सीएम। मनोहर पर्रिकर का सबसे बड़ा योगदान सशस्त्र बलों की सबसे लंबे समय से चली आ रही वन रैंक वन पेंशन योजना को लागू करना था। तो इन्होंने एक मेन काम कौन सा किया था? वन रैंक वन पेंशन को लागू किया था। O R O P short में इसका नाम है। पर्रिकर 9 नवंबर 2014 से 14 मार्च 2017 तक रक्षा मंत्री रहे थे। नई दिल्ली में I D S A की स्थापना 1965 एक पंजीकृत सोसाइटी के रूप में की थी, जो रक्षा एवं सुरक्षा के सभी पहलुओं एवं उद्देश्यों, अनुसंधान, नीति, प्रासंगिक अध्ययनों के लिए समर्पित है। संस्था को जो उद्देश्य है वो क्या है? रक्षा और सुरक्षा से संबंधित मुद्दों पर राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय सुरक्षा को बढ़ावा देने तथा ज्ञान का प्रसार करना है। संस्था सुरक्षा संबंधित मुद्दों को राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय सुरक्षा को बढ़ावा देना, ज्ञान का प्रसार करना है। संस्था अपने लक्ष्यों को प्राप्ति के लिए विशेषज्ञों के अनुसंधान, नीति उन्मुख अनुसंधान, अनुसंधान निष्कर्षों के प्रसार, प्रशिक्षण और क्षमता निर्माण और सार्वजनिक शिक्षा का कार्य करता है। इस टाइम पे chief of defence staff C D S कौन है? जनरल बिपिन रावत जी। और अट्ठाईसवें सेना अध्यक्ष कौन है? जनरल मनोज मुकुंद नरवाणे। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को एंड लास्ट क्वेश्चन। अमेरिका के सेंट लुई में आयोजित केयर्न्स कप शतरंज टूर्नामेंट किसने जीता? तो हाल ही में ये टूर्नामेंट संपन्न हुआ है, जिसको कोनेरू हम्पी, ये भारत की हैं, इन्होंने केयर्न्स कप टूर्नामेंट जीता है। तो चलिए देखते हैं, ये हैं कोनेरू हम्पी जी। तो भारत की कोनोरू हम्पी ने अमेरिका के सेंट लुई में आयोजित केनियर्स कप शतरंज टूर्नामेंट जीत लिया। उन्होंने नौ राउंड की छः अंक पूरे करने के बाद यह खिताब अपने नाम किया। विश्व चैंपियनशिप जिउ वेजांग 5.5 अंकों के साथ दूसरे स्थान पर रही हैं। केनियर्स कप का आयोजन सेंट लुइस शतरंज क्लब द्वारा आयोजित किया जाता है, जो दुनिया भर की दिग्गज महिलाओं को एक इलीट स्तर का टूर्नामेंट है। तो इसी के साथ हमारी आज की सीरीज समाप्त होती है। इसी के साथ आप सभी को महाशिवरात्रि की शुभकामनाएं। चलिए मिलते हैं अगली सीरीज में। Thank you. जय हिंद, जय भारत।